एक part time trader 3 week tight close के लिए कैसे करेगा scanning जानेंगे इस वीडियो में Hi everyone, welcome back to channel और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 week tight close के scanning के बारे में कैसे कोई part time trader scan करेगा 3 week tight close के लिए क्या क्या चीज़े दिखेगा वो इस वीडियो में discuss करेंगे और आप चैनल पे नए है या directly इस वीडियो से जोइन होगे तो एक request होगी आप जो last वीडियो है 3 week tight close का fundamental है जो 3 week tight close की जो requirements है उसके regarding में नए वीडियो बनाए आप वो वीडियो देख लीजे तो आपके लिए easy रहेगा ये वीडियो समझना अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक request होगी कि आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे तो आइए start करते हैं सबसे पहले जैसे कि आप देख रहे होगे screen पे चार्टिंग का एक scanner है और मैं आपको समझा दू क्या कंडिशन मैंने already जो हमारे requirements थी काफी सारे requirements वह यहीं पे feel कर रहा होगा आपको बस normal scan से जाना होगा तो सबसे पहली जो requirement है 30 rupees के उपर अगर आप चाहे तो एक रूपे के उपर के भी stock देख सकते लेकिन मैं suggest करूँगा कि in liquid stocks में आ जाए आप penny stocks में आ जाए वह better रहेगा जो second condition है वो है stock 30% stock का move जो हमारी अगर आप यहाँ पे देखे तो पहली condition है कि select the stocks जहाँ पे 30% का move आया हो तीन मैंने के अंदर तो वो condition आपकी already यहाँ पे आ गए तो आप यह scan run करेंगे तो आपकी पहली condition तो already match हो चुकी होगी जो third condition है वह optional है अगर आप चाहे तो इसको रख सकते है अगर आप 50 days के ऊपर closing की जिरूत नहीं तो आप इसको hide करके रख सकते है मैंने यह scan जो किया है हूर करके है क्यूंके मुझे आपकी हो जाए जूधा stock मिले है okay यहां पे मैंने थोड़ा वफर लेकि इसको 3% तक रखा है तो आपको यह भी चीज़ देखनी नहीं होगी यहां पे जो next condition है वो market cap मैंने बस एक number के उपर रखा है और जो last condition है वो मैंने volume की रखे 10,000 के उपर उसका 50 रहे volume हो तो यह सारी condition यहां पे आपको अलड़ी मिल जाएगी और यह scanner आपको वीडियो के नीचे एक link में इसका छोड़ दूँगा वहां से आपको इसको copy करके use कर पाएंगे तो यही scanner में जो total stock आया है इसको मैं run scan कर दे रहा हूँ तो टोटल 27 stocks यहां पे आये और इसी stocks को मैंने ले लिया है trading view पे और आईए trading view पे जाके इनको scan करते हैं अब आईए जानते थोड़ा धन के बारे में अगर आपका account धन में होगा तो आपको क्या-क्या चीज़े मिलेगी जैसे कि अगर आप जो भी stock अगर आप यहां पे देखे stock के अंदर position देखके जाए तो जो भी आपको यही पे अपक्लिक करेंगे डैरेकल अगर आपको कोई stock चेक करना हुगा उसका चार्ट तो आप सिधार trading view यहां पे जाके क्लिक करेंगे तो आपको यह benefit होगा कि आपको अलक्सिल trading view के ऊपर जाना नहीं होगा आप डैरेकली एक प्लिक पे एप के ऊपर हो जाएंग अगर आपको चार्ट देखना होगा तो वह भी आप उसी लिए अक्सेस कर पाएंगे अगर आपको एक डेटा चाहिए जहां पर स्टॉक फिप्टी टूविक हाई पे है तो आप देख रहे हैं आज के लिए जस्ट इनाट बेवरेजिस ऐसा स्टॉक है जो फिप्टी स्ट करनी हो बाइए य श फी घरलेघ्लिष करते हैं तो कि अगरा आप और बैइंसे पठाट करें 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 तो एक और वेश्क्रीूम जिए जाहंपे बड़न ओलियुम और सभसे ज्यादा वाल्यूम हुआ हैं तो यह सारी चीजहें आपको नीकनी Sound keywords diesem तो आपको धन भी भी लेंगे और अगर आपको इंडेसिस दिखने होगे लिए से आपको ग्लोबल इंडेसिस देखने है तो आप यहाँ पे SZNifty, FTSE, NASDAQ सब यहाँ पे देख पाएगे आपको सिर्फ NSE के इंडेसिस देखने होगे यह सारे इंडेसिस आपको देखे, Nifty 50, Nifty Next 50, Bank, Nifty 100, 500 ऐसे पूरे जो इंडेसिस है वो पूरी लिष्ट आपको यहीं पे बिल जाएगे आपको अलग से कुछ भी नहीं करना पड़ेगा तो वेट मज कीजिए अगर अभी तक आप देख दन में अपना अकाउट ओपन नहीं करवाए तो वीडियो के नीचे एक लीक होगा लीक को क्लिक करिए और दन में अपना अकाउट ओपन करवाई और यह सारे बेनिफिट इंजोई कीजिए सो चार्टिंग में से मैंने जो स्टॉक्स यहां पर ला दिये है और आपके चार्ट भी सेटिंग देखे तो यह वीकली चार्ट होगा और यह व्यू लाइन है वो है 10 यहां में तो सबसे पहला स्टॉक है CMS Info System और अगर यहां पर हम देखे तो हमें तीन वीक की क्लोजिंग टाइट लग रही है इसको हम रखेंगे रडार में और पूरी पूरी लिस्ट बना लेंगे और उसके बाद एक करके जाके देखेंगे जो नेक्स टॉक है वो है सिर्का पेइंट और सिर्का पेइंट में अगर अगर देखें तो 3 वीक की क्लोजिंग टाइट हुई है यहां पर इसको भी एड़ कर लेंगे नेक्स्ट गनेश यहां पर क्लोजिंग आपको पता चल रहा होगा कि टाइट क्लोजिंग नहीं है नेक्स्ट जो है CC Power और नेक्स्ट इंसेक्टिसाइड यह काफी चॉपी सा एक्षन है यहाँ पर सो इसको अवाइड करेंगे नेक्स सांतिक यह यहाँ भी एक अप्रू के बाद साइडवेज नेक्स्ट काफी चॉपी एक्षन आपको देखके पर चल रहा होगा और टोटली लिक्विडिस का विकली वल्यूम भी एक करोण नहीं है तो इसको टोटली अवाइड करेंगे मैंने 27 स्टॉक को स्कैन करके यहाँ पर ला दिया है इस पे से जो मुझे अच्छे लगे वो मैं आपको दिखा रहा हूं और यहीं पर आपको लर्निक होगी क्योंकि मैं अगर 27 स्कैन करता अगर विडियो बनाऊंगा तो आपका काफी टाइम देश्ट होगा तो सबसे पहले जो अच्छा लगाए है वो है VIP इंडेश्टिस अगर आप यहाँ पर देखें के इसके थी वी टाइट फ्लोज है की नहीं वो है यहाँ पर लेकिन VIP इंडेश्टिस का प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर ध्राइड वोल्यूम नहीं है अगर आपकी कंडिशन ह यहां पर अगर आप यहां पर देखें तो यॉल्यॉम कंट्राक्शन व्याइबी इंडस्टी में वल्यूम कंट्राक्शन नाहीं और इसी वजह से विए पी इंडस्टी हम ऑवर्ड करेंगे जो नेक्स्ट है वह मसदियुएंद सिंस इन्फो ये फैञे यहें पर पर ते आपको बोलते है वल्यू पंट्रक्शन है आपको अवैलेबल है सो CMS info जो है वो आपकी वस्रिस में होना चाहिए और चार्ट पर मैंने एक और चीज एड़ कर दिये 30 दे की मुविंग आवरेंज और देखें यहाँ पर के 30 दे की मुविंग आवरेंज से उपर है 10 एमे और दोनों राइजिंग है सो CMS info system एक 3 week tight close pattern के लिए right candidate है अब इसको भाई कैसे करेंगे जैसे मैंने बताया था अगर आपको 3 week tight close मिलता है मुझे किसी ने DM में बहुत सारे चार्ट बेजेते और ऐसे 5 या 6 मुझे DM आए कि यह सही 3 week tight close है की नहीं तो मैंने जो आपको condition दी है already आपके पास condition है अगर यह सारी condition वहाँ पर मैच हो रही है तो वो 3 week tight close है तो सबसे पहले हमने यह condition चेक कर ली कि भी volume contraction है swing high से 15% के अंदर है की नहीं तो वो चेक कर लेते 15% यहाँ की इसका swing high है और यह 7% तो वो भी हमें green flag मिल गया current price should be preferably within 10 week की moving average से 10% से अंदर हो तो वो भी हमें मिल रही है यहाँ पे 3% तो वो condition भी मैच हो गई क्या एक young stock है young stock है यह बिलकुल एक young stock है क्योंकि यहाँ से move start हुआ और यहाँ पे condition देखे यहाँ से इसका stage to start हुआ यह 10 and 30 rising 10 and 30 और यहाँ पे जाके एक base बनाए तो CMS info एक young stock है rejection है क्या कोई हम वो भी check कर लेते हैं rejection है कोई बड़ा no rejection है भी वो भी fourth week पे है यहाँ पे है एक टीक week के पहले है तो ideally इतना problem नहीं create होगा वो है there should be follow up buying तो follow up buying भी है देखिए यहाँ पे follow up buying भी है यहाँ पे stock के अंदर एक पर कम के बाद यहाँ पे follow up buying भी सारी condition almost match हो रही है और आपको बस अपना decision लेना है यहाँ से इसी तरीके से आपको scan करके decision लेना होगा अब next stock जादे circa paint circa paint भी एक tight stock है so circa paint में भी लेकिन paint के कोई stock ऐस इतना movement नहीं दे रहे और circa paint का अगर आप भूखे तो एक young stock है कि नहीं वो check करेंगे तो अब अगर आप यहाँ पे देखे तो अल्रेड़ी एक या दो move circa paint में आ चुक है so अगर मैं पार्ट टाइम टेडर होगा तो मैं जिस तरह की market condition है अभी अगर sideways होता market पहले से तो साइच सिरका paint में लेता लेकिन अभी की market condition है कि market already move हो चुक है तो finally आपके कोई भी trade decision से पहले एक तो आपको check करना ही होगा कि आप market condition कैसी है वो तो आपको decide करना ही होगा so next जो है वो है लंबो दर टेक्स्टाइल और यहां पे भी volume नहीं है तो मैं इसको बिल्कुल अवोइड कर रहा हूँ next is Mrs. Vector food और Mrs. Vector food में आप देखे तो three week tight close है यहां पे और इसके अंदर एक है कि volume इतना dry नहीं हुआ जो आइडिली जितना होना चाहिए उतना dry नहीं है लेकि फिर भी यह setup kind of अच्छा setup है यह Mrs. Vector food अगर आप second option लेना चाहते तो सो Mrs. Vector भी एक अच्छा setup है और जो last है वो है mcx और mcx में दिखे सबसे better setup मुझे यह लगा हाला कि हां इसका free float बहुत जादा होगा वह भी हम जाके देखेंगे और इसी वज़े से अगर एक stock आपको select करना होगा तो सबसे पहले top priority होगी आपकी CMS Info System, second priority पे Mrs. Vector और third पे mcx आप कैसे check करेंगे free float तो इसके लिए आपको BSE की website के उपर जाना होगा और अभी आप देख रहे होगे CMS Info System का यहाँ फे free float है आपको 5000 करोड के below चाहिए अगर stock आइए चेक करतें mcx का free float कितना है so mcx का free float है 7000 करोड इसी वेज़े से यह third number पे रहेगा जो other stock है वो है Mrs. Vector तो आइए Mrs. Vector का भी चेक करतें कितना free float है इसका free float है 1248 तो आपके अगर इस week से 3 week tight flows आपको लेके जाने तो दो stock ऐसे है और ideally देखा जाए तो एक ही होगा cms info जहांपे drive volume है अब जाके आपको एक ही चीज़ देखनी होगी कि इस तिनों के sector अगर यह तिनों के sector perform कर रहे होगे यह जो stock है अगर वो sector perform कर रहे होगे तो आप इसमें buy initiate करेंगे अगर sector perform नहीं कर दे तो आप थोड़ा wait करें करेंगे जब तक sector perform नहीं करेंगा तो इसमें वो push नहीं भी लगा या फिर आप एक छोटी सी size यहां पर buy करके देख सकेंगे आपको time अगर आप test करेंगे आप entry करेंगे तभी आपको समझ मेंगा पूरी system कैसे वार कुदी कितना wait करना होता है कि यह स्टेटर्जी आपकी काम की है कि नहीं जब आप trade करेंगे पेपर trade नहीं जब आप real trade करेंगे लिकिन बिल्कुल छोटी quantity से तभी आपको समझ मेंगा और जब आप एक strategy पकड़े तब आपको उसके उपर थोड़े trade लेने होगे तभी आपके अंदर वो mindset वो आपके emotion develop होगे कि यह strategy आपके लिए है कि नहीं है पर मेरा पर यही ट्राय रहेगा कि मैं आपको ऐसे ही setup की strategies देता रहूं कुछ input देता रहूं जिससे आपकी trading में help होती रहे तो यह था वो scanning video 3 week tight close के लिए अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को like कर देना और अपने दोस्तों के साथ channel की link share करना ना बोले that's it for today thank you for your time